सोलन के पारक कभी इतने खूपसूरत थे कि बच्चे बुड़े और जवान सभी घूमने आते थे प्रेटकों के लिए भी ये पारक आकरशन का केंदर हुआ करते थे लेकिन आज ये पारक नगर पैशित की अंदेखी की कारण अपनी बधाली पर आंसु बहाने को मुझबूर हैं जगा जगा पर गंद की फैली है रिक रखाव की बेहित कमी हैं जिसके चलती हैं प्रेटक तो दूर स्थानी लोग भी आना पसंद नहीं करते कभी संदर दिखने वाले पारक आज महस धूप सेखने का स्थान बनकर रहके हैं स्थानी युवाउनी पार्क की बधाली पर रोष प्रकट करते हुए कहा कि कभी पार्क बेहत आकरशक थी और यहां बच्चे प्रेटक और सभी उमर की लोग घूमने और खेलने के लिए आते थे लेखित आस यहां पर लगे जातर जूले तोट चुके हैं और जो कलाकरितियां प्रेटकों की आकरशन का केंदर बनती पर तूटे पड़े हैं वज़र्कों की यह बैटने की बेंच नहीं है जो बेंच थे वर भी टूटे पड़े हैं नगर पशित है कि इस और कोई ध्यान नहीं दे रही है अगर कोई प्रेटक यहां बूले से आवी चाता है तो वह इन पार्कों की और दवारा आने की भूल नहीं करता है यही कारण है कि शेहर के बीच बीच होने के बाबसूब यह पार्क केवल धूप सेखने का स्थान बन कर रह गये हैं हम चिल्डन पार्क की बात कर रहे हैं तो पहले आज से कोई 10 साल 15 साल पहले चिल्डन पार्क के यहां पे काफी अच्छा हुआ करता था जो भी यहां पे फैसिलिटीज थी यह बच्चों को खेलने के लिए और जो फॉंटेन था यहां पे सब वर्किन में था तो लोग यहा के डिस ओफिस के समीप यहां पे जो चिल्डन पार्क है इसकी श्तीती काफी खराब हो चुकी है किसी पहले के समय में ठीक होता था जूले भी प्रॉपर चलते थे लेकिन अब जैसे जैसे टाइम बढ़ रहा है ना उचित सफाई की विवस्त है इन से क्या बोलते यह जो हम मैंटेनेंस टाइम टू टाइम की जाए ताकि यहां पे एक अच्छा आकर्शन का केंदर बन सके यह हमारे शहर के बीचो भी स्थित जो चिल्डन पार्क है यहां पे लोगों के लिए विवस्ता बिलकुल नहीं है बच्चों के लिए खेलने के लिए जो जूले लगाए गय है उसकी भी कोई केर नहीं है सारे जूले टूटे वे है और बैंचीज नहीं है यहां सबसे पहले तो बजूर्गों के लिए लोग आते हैं बैठने के लिए चिल्डन पार्क में तो बैठने के लिए बैंचीज अच्छे से नहीं है सब टूटे फुटे है